दोस्तो में राज पांड़े आप देख रहा है आर्सीयन जोड़े आप सभी का आर्सीयन न्यूटिवी चैनल पर हार जीक स्वागत है अभी की लेटिस्ट अपडेट की बारे में बात करेंगे लगाता है इस चैनल की माजिम से आपको सबसे अथेंटिक जानकर देने का प्रि परिच्छा कब होगी नोटिफिकेशन कब आएगा प्रास्वी सिच्छक भरती कब आएगे टीस्टी पीच्टी का एक्जाम कब होगा यूब पीस्टी के बादिम से भरतिया कब आएगा तो आप वीडियो को पूरा वाच करेंगे तो पूरी जानकरी आपको मिल जाएगे उससे पहले अगर आप किसी भी भरती परिच्छा की त्यारी कर रहें ससी बैंकिंग रेलवे या स्टेट लेवल की भरती हो और कम पैसे में बहतर त्यारी चाहते हैं एक बार पैसा देने के बाद आपकी त्यारी होती रहे आपको ब्रेक ना लेना पड़े और आपका सेलेक करते हैं गले मिलते हैं और एक प्यार दूलार समाज में बना रहता है इसी के सुब आउसर पर टेश्ट बुक के द्वारा आपके लिए जबरदस्त ओफर लाया गया है इस्पेसल ओफर है क्यों 24 मार्च और 25 मार्च तक रहेगा अगर आप 24 मार्च 25 मार्च तक इसे पर्च कूपन कोड का यूज़ करने पर 12 प्रिस्ट का डिसकाउंट मिलेगा और आपको लाइफ टाइम तयारी करने का मौका मिलेगा जब तक आपका सेलेक्शन ना हो जाए आपको दुबारा पैसा नहीं देना पड़ेगा अगर आप एक साल की तयारी करना चाते हैं तो 307 रुप कारी नोकरी लग चुकी है सबसे बड़ी बात है कि RCN कूपन कोड का यूज़ पर आपको 12 प्रिस्ट का डिसकाउंट भी लाए अगर आपका सेलेक्शन हो जाता है आप महने से त्यारी करते हैं सेलेक्शन होना तो निच्चित है अगर आप महने से त्यारी करेंगे तो आप और बीडियो की नई भरती की बात होने रगी है क्योंकि यूपिटर पलसी को बीडियो भरती का अधियाचन प्राप्त हो चुका है अधियाचन कितनी पदों का प्राप्त हुआ है तो 14 सो से अधिक पदों का अधियाचन यूपिटर पलसी को प्राप्त हुआ है लेकि जो भ करने आने भी भाग का था प्रवेश्चा के पत्थे और बीपी ओने की ग्राम पंचाज कारी जो की पंचायती राज की अंतरगत आते हैं और जिसका अधियाचन यूपिटर बालसी को प्राप्त है और जिसकी चारचा लंबे समय से उसकी भरती के ओल एक बार यूपिटर बालसी को प्राप्त है अब 10,000 से जाधा पदो पर भरती का विज्ञापन यूपिटर बालसी के माद्व से पर 2013 के अंतरगत निकाला जा चुका है अब इस भरती को पर 2030 से देंगे या नहीं देंगे अभी इसकी कोई गारिन्टी नहीं अब इसके लिए प्रियास करना पड़ेगा बात करना पड़ेगा सब चुनाओं के बाद होगा एक बार प्रयास जरूर किया जाएगा एक बार नहीं चार बार प्रयास किया जाएगा जिससे विज्ञापन जो है वीडियो भरती का पर 2030 के अंतरगत आ जाए अगर हम लोगों का प्रयास सफल नहीं होता ह मां लीजिए तो आप गारंटी के साथ लिख लिजिए पिट 2024 से इध़र्ती का भी ग्यापन आएगा और अधिक पदों पर आएगा लगबग 2500 से लेका 3000 हजार पद हो सकते हैं तो दोस्तों एक बड़ी वेकंसी आपको वीडियो की देखने को मिलेगी काफी पद रिखता हैं तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो करना सुरू कर दें अगर नहीं कर रहे हैं तो करना सुरू कर दें कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है वालिफिकेशन क्या होगा इंटर्मीडियर साइंस आइड अगर आप साइंस होंगे तब ही अपलाई कर पाएंगे अब यूपी टेट 2024 के नोटिफिकेशन को लेकर चर्चा भी हो रही है कि भाया नोटिफिकेशन कब आएगा तो देखे नए से इच्छा सेवा आईउ में सदर्शी आ गये हैं कारिवाहक अध्यच आ गये हैं 15 जून के बाद एक मीटिंग होगी टेंडर जारी किया जाएगा परिछा कराने वाले एजनसी को लेकर पेपर सापने वाले एजनसी को लेकर तो कम से कम डेड़ से दो महीने का वक्त इसी में लगजाएगा उसके बाद एजनसी का चैन होगा तो अब यूपी टेट की परिछा में जून से हमाइड करें तो तीन से चार महीने का वक्त लगेगा इससे कम नहीं इससे उपर हो सकता है तो जो मुझे जानकारी प्राप्ट हुई है कि आगस्त या सब्तमबर माह तक आपको यूपी टेट का नोडिफिकेशन देखने को मिल सकता है और उसके दो से तीन महीने के बाद आपको परिच्छा देखने को मिल सकता है तो जो जानकारी प्राप्ट हुई है कि यूपी टेट असिस्टेंट प्रोफेसर टीजटी पीटी परिच्छा को लेकर काम सुरू 5 जून के बाद होगा खासकर टीजटी पीटी परिच्छा को लेकर काम सुरू 15 जून के परिच्छा को लेकर काम नहीं होगा टेंडर को लेकर काम होगा जिसके माद दिन से परिच्छा कायोजन कराया जाएगा एजनसी पर काम सुरू होगा तो अब सभी परिच्छाएं दोहजार पचीस तक पहुंच जाएंगी मतलब भरतियां दोहजार पचीस तक पहुंच जाए जा रहे हैं तो दो हजार पचीस तक आपको वेट करना पड़ेगा फाइनल सेलेक्शन के लिए अब मैं बात करूँगा UPSC को लेकर UPSC के समद में भी बड़ी ख़वर प्राप्त हुई है देखी अल्टिक्रे सिछक भरती में जो भी बात था सुलज गया है कुछ लोग कहते हैं नहीं सुल जाए दोस्तों सब सुलज गया होगा सासन का निर्देश नहीं रहा होगा इसलिए विज्ञापन नहीं है क्योंकि बिना निर्देश पत्ता भी नहीं रहा है ऐसा प्रतित हो रहा है तो एल्टिक्रे सिच्छक भरती का विग्यापन, बलाग एजूकेशन ओफिसर का विग्यापन, एई का विग्यापन, असिस्टेंट इंजीनियर का विग्यापन, आपको जून के बाद देखने को मिलेगा, यानि कि जून मास से ज़े चुनाव समाथ होगा, इस पर भी काम एई, या फिर एल्टिक्रे सिच्छक भरती की वेकंसी आपको जुलाई अगस्त माथ तक देखने को मिल जाए, चुनाव के बाद इस पर भी काम सुरू, उसके बाद हो सकता है कि सासन के दोवार निर्देशित कर दिया जाए, तो एल्टिक्रेट का विग्यापन देखने को मिल जाए, ब्लाक एजुकेशन का विग्यापन देखने को मिल जाए, तो आप लोपनी तयारी करते रहे, अगर किसी प्रकार की आपको समझ्चा दिखती है, खबर आपको सही सठीक प्राप्त नहीं हो पाता, बस एक बार कमेंट बॉक्स में पूंच लिया करिए, जैसे मु वीडियो को सेर करने के बाद नीशी आप लिख दिया करिए, कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और आप की राय हमारे लिए चमहत्पूर्ण है, वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को सेर करके, ज़रू बताएगा, लाइक ज़रू करें.